लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें जा गंदो, हॉस्पिटल के सामने खड़ों क्यों फूफू कर रहा है? पीबी बीमार है, अंदर है क्या हो आप आपी को? वही औरतों वाली बीमारी सिग्रेट कितना की है? 10 रुपे की 10 रुपे की और जेब में किती पड़ी? एक और है मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है क्या बख रहा है? यह देख, मौत लखी इस पे मौत और यह सानिटी पैट पे जिंदगी हस मत दो सिग्रेट के पैसे से भावी को ऐसी खतरनाग बिमारी जो महावरी के वक गंदा कपड़ा इस्तमाल करने से हो सकती है उससे बचा सकता है और सिगरेट ना पीने से अपने आपको भी खतरनाक बिमारी से बचा सकता है यानि कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीच सकता है तू एक अपनी और एक अपनी बीरी की सोच अभास हीरोगीरी ये पीने में नहीं है ये देने में है हीरोगीरी शिक्स ये फार्मूला लिखो तुम लोग फोर जी होल सक्वायर इक्वल टू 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 झू ये तू विपल टू जीरो जीरो नाइबे शेक्स ये मेरे सांदक मत कर मुझे पागल बना रहा है क्या मैंने पेचंब देख लिया पढ़ाई पर ध्यान दोगे तभी तुम लोग अच्छे डॉक्टर या इंजिनियर बनोगे अगर ऐसे मस्ती करोगे तो किसी दुकान में इडली सांबर की चटनी परोसोगे तुम हस क्यों रहे हो तुम्हें ही बोल रहा हूं मैं समझ गए अब ध्यान दो इदर ठीक है अब म बेदे जॉब मिल सकता है तो हमें क्यों नहीं मिल सकता यह बोल रहा है साब जी साब जी नमस्कार आप बोलिये चाटी क्लास का सी डिविजन कहां है यही है यह मेरा पोता है इसने आज इसकूल में दाखिला लिया है तो इसे भी बिठा लीजिए अंदर आजयों बिट हुआ है हमारे पास पागलों की कमी थी क्या जो एक और आ गया अब देखना हो कितना दुखी लग रहा है उसको जाने दे ठीक है साथ मैं जाएं मैं देखता हूँ तू ए प्लस टू बी होल स्कूर इकुल टू ओर इसकूर प्लस ट्वेल बेबी प्लस नाइन बी स्कूर शेहर की जिंदगी जाओ की जिंदगी से अलग होती है रसी बार-बार घिसने से पत्थर पर दरार पड़ जाता है तो इंसा प्लस ट्राण के मेनद भी कभी वेकार नहीं जाती हुआ है कि यह लाया अबे इडली लाया क्या तू क्या लाया है दाई राइस है अधिश्या थाने का मन कर रहा है तो तो तुर पास और कोई रास्ता नहीं बचाए तो जाकर टीचर का लांच बाक्स शोरी कर ले अबे वो ले ले क्या तुखा क्यों नहीं रहा है तुझसे ही पूछ रहा हूं नहीं चाहिए क्या ले लेते हैं ना अरे यार अच्छा में तरी साथ खिलने नहीं आ सकता है तो मेरा जनम दिन है ना इसलिए मुझे चौकलेट लेनी है और राइस भी खरीजिए अच्छा सुनना एंग्लेस चौकलेट खरी ना और वह बहुत महेंगा आई यार मेरे पापा नहीं खरीदेंगे वह तो सस्ती वाले ही खरीदेंगे क्यों तुझे सिर्फ लेर्जी पसंदें क्या नहीं ऐसा कुछ नहीं है बेटा मैं जाओ मैं तुझे भी छोड़ दूगा अरे नहीं नहीं हम लोग बातचीत करते करते पैदक चले जाएंगे बस अच्छी तरह से चले जाना हां यह तुझी कैसे जानता है इसने कंप्रेंट तो नहीं किया ना कि हमने उसका लांज बॉक्स खालिया अरे नहीं या बता है इसके पापा ना मर चुके है मेरी ममी बोलती है कि मैं इसे जाकर दोस्ति कर अरे उसे दोस्त बनाकर हम लोग क्या करेंगे हैपी अरे एक लेगी समझे ना कोई जादा नहीं लेगा है यह ले ले ना यार इसका बड़े है आज की कि मुझे तो यह पाग्र लगता है इसके माबब भी परिशान होकर इसे छोड़ दिया है लगता है अले खाले मेरी अन। करावा उला यो इल जलमसे जल सिट कि अपने पोते को ढूंड रहे हैं वह तो कपका चला गया उसने क्लास के बच्चे को मारा है यह क्या वह सजा दी और स्कूल का बेल बसते ही वह भाग गया कि अपने अपनी अपनी घर जाओ मस्ती बत करो कि यहीं है वह क्यों मारा मेरे बेटे को क्यों पिटाई की उसकी सुनाई नहीं देता क्या मैं तुसे कुछ पूछ रहा हूं क्यों मारा इसे ऐसे क्या देख रहा है साब जी साब जी आप मेरे पोते को क्यों डाट रहे हो क्या किया बेटा तुने स्कूल में क्या हूँ अगर तु बतायागा नहीं तो हमें पता कैसे चलेगा अरे बेटा आज तेरा बड़ आज इसका भी बड़ और तुम हमसे क्यों कर रहे हो जाकर इसके माबाप को बलाओ हमें इसके माबाप मर चुके है तुने इसे क्यों मारा, ठीक है, अब से तु ऐसे चोटे-मोठे जगड़े नहीं करेगा, तुझे जो कुछ भी कहना होगा, मुझसे आगर कहना हो, ठीक है ना चलिए चलते हैं, बच्चों के बीच की बात है, आपस में सुलजा लेंगे, चलती हूँ बेटा, ये स्कूल वालों ने कुछ नहीं किया, क्या इसके साथ, ठीक है, नहीं नील डाउन कराया था, ना बच्चों, जो बोलूँगा दोरा ना, ठीक है सर, ठीक है, पुराने दिनों में, एक गाउं में, दो दोस्त साथ रहते थे, उनके बीच बहुत अच्छी दोस्ती थी, मास्टर जी सुनिये, बहुत अच्छी दोस्ती थी, हरे, हाँ, अपना बैग ले कराओ, ठीक है सर, अबे क्या यार, तू अकेला जाएगा, इसकी बोरिंग क्लास में तू यह बैठ, हराईो दोफ दूआ हैं। आरारो, आरारो, आरारो आरारो, आरारो, आरारो आरारो, आरारो आरारो, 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 आरारो खवाँ बआदाया हुआ. झाल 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 हाँ बोलो हाँ मैं घर पर ही हूँ क्या हुआ अरे रे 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 ठीक है हम जाते हैं बेटी बेटी है मां भी आल आजान। अलो अरे मेरा बुढ़्धा कहीं तो बाहर जा रहा है तो हेमा को मुझे स्कूल छोड़ना है बाइक बाहर ही रखना मैं आ रहा हूं उसमें पैट्रो लेकर नहीं चेक करना है हेमा आई भाईया चलो भाइया भाइया पापा ने बाइक लेकर जाने के लिए यह खटारा इस खटारा को इस दुनिया में डैडी के अलावा और कोई नहीं चला सकता इस पर जाने से तो अच्छा है कि पैदल चलकर स्कूल जाएंगे चलो आओ कि अपने नाश्ता किया अगी यह तुप ही जाना मत मैं आकर तुझे भॉप कर दोगा है कि अधर कि है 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 हाँ कि अधर कि अधर श्कूल जाने वारी लेक्तों को छेटता कैसा बेशरम है चल निकल पाउन था ऐसे बुर्ण रहा था जैसे मुझे मारी देगा मैं उसकी बेहन को पटा नहीं पा रहा है चुड़ना यार उसे थाम बात में देख लेंगे हमारे हांसे बचेकी नहीं कि अधर बात मुझे भूब कि अधर भूब कि अधर चुड़ना तैसे लेगे बच्वण कि अधर भूब हालो अरे यार मैं मुद्दु बोल रहो हां कहा है तू पास दुकान पर आया हूं ठीक है तू उही पर रुखना मैं इश्वरन को छोड़कर फ्रेश होके आजाता हूं अहां ठीक है जल दिए एक सिगरेट देना भाई कि अगर आए एह सिग्रेट फेक दे तेरी लबर देख रही है तो क्या हुआ कैसे घूर कर देख रही थी ओ फिर भी तू सिग्रेट पीता ही जा रहा था सारे करना में तू करता है और उपर से जागर के दोस्ट उसको देता है तो एप एन चीजों में ही तो मज़ा है नहीं तो जिंदीगे में क्या रखा है चलो बो सारी बात ने छोड़ कि यह तो होता ही रहता आप थोड़ी दिर में तेरी लावर का घर आएगा किसे हैं अब कि अपने गर के सामने स्पीड ब्रेकर बनाने के लिए को रिश्वत दी है तीक है चल मिलता है तुछ यहां से चली जाओ किसे ने देख लिया तो प्राब्लम हो जाएगी प्लीज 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 अच्छा क्या है जल्दी बोलो कि तुम्हें उससे प्यारे यही कहना चाहती हो तो उसको जाके बोल दो उसको देखिए इतना घबराती क्यों जब वह सामने होता है तो मैं कुछ बोल ही नहीं पाती हो आप मेरी मदद कीजिए न क्या तो तुम्हारी जगा मैं उससे प्यार करूँ ठीक है तुम जाओ मैं रात में उससे बात कर लूँगा सिर्फ बात करूँगा लेकिन फैसला उसका रहेगा जैसे तुने मुझे रोका वैसे उसको रखना और देखना कि उससे कैसा लगता है उसने मना किया तो तू उससे परिशान नहीं करेगी ठीक है ना ठीक है चलो जाओ यहीं बागी था कि अधिक है इसी कॉलेज में पढ़ता है तू नए तो फिर यहां पर क्या कर रहा है तू कर रहा है वहीं यह भी कर रहा है मुझसे जबान लड़ाएगा चलो उठो और निकलो दुबारा दिखना नहीं ए इधर आना अगर यहां पर आना है ना तो मेरी एक बात माननी पड़ेगी जाके मेरे लिए सिंग दाने की चिक्की और सिग्रेट लेकर के आए एक सिग्रेट जाना क्या हाले भाई पहले ही कहा होता कि तुम्हें सिग्रेट चाहिए यह नाटक करने की क्या जरूर थी क्या है भी यह तुम लोग मेरे हाथों से एक दिन जरूर मार खाओगे निकलो यहां से जाओ अब तू भी ना यार जूनियर्स को क्यों परिशान करता लेता है एक सिग्र और हो रहा था तुवर टाइम पास करने के लिए उनके साथ मजाग चिया मैंने उनका मजाग उड़ा तो क्या है अब उन्होंने तुझे टाना मारा तो शम्झा भी नहीं लोग अब यह जाके पढ़ाई गर ठीक से पढ़ाई हो रही है न तुम मुझसे बात ही मत करो क्या किया है मैंने हर रोज तुम्हें दुकान पर खड़े सिग्रेट पीते देखती हूं सुबह सुबह उठकर अगर काम दूने जाओगे तो तुम्हें कोई काम मिल जाएगा तुम्हें क्या लगता है वो घर पर आतों में चोटा सा बच्चा है और उन सबका एक एक पती है और तुम हाथ में नोटबुक रखकर यहां वाँ घूमती रहती हो अगर मेरी बात मानी होती तो अब तक हमारे चार बच्चे होते अभी भी देर नहीं हुई है बोलो रेडियो क्या मैं बेवकुफ हूं जो तु कितने बज़े पहुंचना है साड़े आठ ने ने तुम ना बज़े आ जाना ठीक डीक मिलता हूं मैं लेट मैं थोना प्लीज मैं आ जाओंगा ना चलो निकलो क्या हुआ यार अरे उसके एरिया में मंद्रे में कोई पूजा है मतलब रात का प्लान कैंसल नहीं नौ बज़े तक पहुंच जाएंगे तो चलेगा वह सब बात में देखेंगा अच्छा भाया पांडी तो निकल गया होगा ना निकल गया होगा उसे फोन करो ना वो बच् करो हाँ तुम निकले की नहीं मैं अभी तुरंट निकल रहा हूं रात होने से पहले पहुंच आना और ठीक से गाड़ी चलाना आप चिंता मत करो मैं आ जाओंगा थीक है बार में बात करती हूं कि अलो आँकिल आजा बेटी किसी हो तुम मै तो बिल्कुल ठीक हूं इससे youthaden कैसा ए तुम कैसी हो मैं ठीक हो नाना जी नाना जी से आशर्वात लें लो डिता रहने दो बेटी बेटीश्टे लोoung भगवान तुमारा बला करे देर सारी खुश्या मिले अब ये तु जाकर जरा हाथ पाउंद हो करा जा जिए नाना जी पापा का है मंदर में पूजा की तयादी कर रहे हैं बेटी गैत्री की पढ़ाई कभी खत्म होगी अप्रेलिया माई के आखिर में पढ़ाई खत्म होते ही उसकी शादी पांडी के साथ करवा देनी चाहिए पांडी की उम्र दिन बाद दिन बढ़ती जा रही है जैसा आपका हें अब जुल्दी लेकर आओ जाना हाँ ठीक है अब तू कब आया अभी आया मैंने मुत्तो को ट्रिंक लाने के लिए एक दो पैक मारके जा इतनी जल्दी अरे गायत्री के एरिया में कोई पूजा है तो उसने हम सब को वहाँ पर बुलाया है हम जल्दी से गटक के चले जाते हैं मंदिर का तेवहार है आज पीना जरूरी खांदान रहेगा तो उसे तो हम लोग दिखाए भी नहीं देंगे इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कहां से लाया वे तू ये सब अन्बू की दुकान से अन्बू की दुकान से मुझे एक बात याद आई वो कांसलर का बेटा वहाँ पर खड़ा आने जाने वाली लड़कियों को बहुत बूरी तरह से छेड़ता रहता है किसी दिर उसका सर फोड़ना पड़ेगा तभी जाक जल्द खोल दे यार अब तुछे नहीं खींच के लगाऊंगा क्या यार तुई तो बोला जल्दी जल्दी पीना है इसलिए खोलने को बुला यहां उपस्थित, भक्त जन, माताओं और बहनों यह हमारे भगवान के लिए भोग है पूजा खत्म होने के बाद हम रस्म को आगे बढ़ाएंगे सब लोग हाथ जोड़ कर सच्चे हिते से प्राशना कीजिए कि है भगवान आप हमें शक्ति दे हमारे कश्टों को दूर क करें हमारी जुदगी मेँ जो भी परिशानिया है उन सबसे हमें भूप्ती मिलें अचा ठीक है क्या decision लिया तुने किस बारे में वो लड़की जो रोज बाहर आकर तुझे बड़े प्यार से देखती है उसके बारे में फैसला लिया की नहीं उसमें हम क्या कर सकते हैं वो सिफ मज़े ले रही है बाई आवएट कर वो मजाग नहीं कर रही है सुभा उसने मुझे रो तो पता है नहीं क्या होगा तो सब कुछ जानता है फिर भी ऐसा क्यों चाहता है तो कहना क्या चाहता है समझा नहीं क्या जो भी मुझे ज्यादा प्यार करता है वो मर जाता है बच्पन से मेरे साथ यह होता आ रहा है बड़े पंडित की तरह मत बोल मैं हूना तेरे लिए तुझे क्या लगता है मैं भी मर जाओंगा मेरा मुह बन नहीं करेगा तो क्या मैं मर जाओंगा और भी बहुत बड़ी जिंदगी जीनी है और अगर मैं मर भी जाओं ना तो तुझे भी मेरे साथ मरना होगा तेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं बचने वाला तू इससे भा कि अन्हूर्ची कर दो क्ञाकीं, व्यांता करोंgrass हो जो पूंजे है कि अह महत नहां हो घंधा नहां है आपके लकल प्रौस जीर है बंगलता या जो जां ए मंगलता ये जम एकल एफ़ जा शचाना ज You जो चलो शलो हो गया हो गया चलो साइड़ाटो चलो हमने अपना काम कर दिया हम नाचने आए नाचा का कर दो कर दूर कि जया कर दो अगथ को यह आंक जाता है यह क्या खर्या पिर सो आज हो रहा यह जगा देना यह चालना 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 कि अरे रुको है वह तुछ रुखने के लिए बोल रहा है तु सिर्फ चुप-चप चलती रहे बाकी मैं लेख लोगी मैं आवाज दे रहा हूं रुक नहीं सकती किया क्या परेशानी है तुम्हारी कौन हो तुम क्या चाहिए कौन हूं ऐसा बरताव क्यों कर रही हो कल रात के अरे तुम गार्डन के सारे फूल मुझसे मांग लो मेरी जान और अगर चाहो ना तो खिड़की की सारी ग्रिल मांग लो या नारियल के पेड़के पत्ते मांग लो वो सिर्फ और सिर्फ मेरा ही नाम गुन-गुनाएंगे यह सब करने का कोई फाइदा नहीं होगा क्या बोल रही थी यार वह तुझे बहुत नाराज हो गए मुझसे यार पर हुआ क्या सब कुछ तेरी वज़े से हुआ है तूने मुझे बहुत ज्यादा पिला दी थी देख यार रात में हम लोग पीकर थोड़ा नाच रहे थे तो यार इसमें हम लोगों की क्या गलती है क्यार एक बात बता आदमी पीएगा तो नाचेगा भी ना अब जिसको हम पी रहे हैं तो हमें उसको भी तो पूरा सम्मान देना ही पड़ेगा यह बात जाके उस लड़की को समया जब वो पीएगी तो फुट भी नाचेगी एक कान के नीचे बजाओंगा परेशान मत कर ज एक मिनट रुगी है टाइम क्या हुआ है पांच बज रहे हैं पांच बज रहे हैं बता दिया ना अब खड़ी के हो जाओ यहांसे जाओ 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 चलती हूं ठीक है कल मिलते हैं तो एक पर कह दिया तो समझ में नहीं आता निकले यह से अरे रुको तो सई तुम खुद को क्या कोई बहुत बढ़ा आदमी समझते हो तुमने मैम से ऐसे बात क्यों कि मैं तो सिर्फ टाइम पूछ रहा था पूछना इतना जरूरी था क्या तुम सिर्फ मुझ पर ही अपना गुस्सा उतार सकती हो जब तुमने अपनी मैडम को तुम कहां प्रही थी कौन कौन दर रहा था मैंने अपनी आँखों से देखा है हाँ ठीक है अब टाइम पर घर चले जाओ वरना घरवाले सोचेंगे कि बेचा कहां चला दो ठीक है मैंने माफ कर दिया मेरा भी तो तुम्हारे सिवा और कोई नहीं है कर दो कर दो अभी तेक आया नहीं? अब जट्टो नहीं आगया आगया ए पहले मेरी बात सुन जो भी बात है उसे क्लियरली बता देना हिच के चाना मत ठीक है न ठीक है आप जाती हूं ए आल थे बैस थांक्स मुझे तुम से कुछ बात करनी है घर जाओ हमें किसी ने देख लिया तो कोई बात नहीं तुम जैसा समझ रही हो मैं वैसा नहीं हूं हां मैं जानती हूं ना तो मैं बेवकुफ हूं और नहीं मैं टाइम पास कर रही हूं क्या चाहिए तुम्हें इतने गुस्टे से बात मत क करो कि मैं तुमसे शादी करना चाहती हूं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूं बस इतना ही तुम्हारा जवाब हाँ है या ना है वो तो बता दो मैं पसंद नहीं हो तो चली जाओंगी और दुपारा कभी डिस्टप नहीं करूंगी कि पसंदो कुछ दॉप है Mix Cola इस बताना क्या हुआ कब से पूछ रही हूं कुछ तो बता क्या हुआ उसने वनां ययूं अ yn पागल पापा आगे ठीक है मैं अंदर जाती हूं यह क्या है बापा हमारी सुशी आंटी का कोई रिष्टेदार है जो हमारी रेवती से रिष्टा जोड़ना चाहता है यह लड़के की फोटो है तो आपने उनसे क्या कहा अभी मैंने कुछ नहीं कहा है बस उनकी इज़त रख पाग्वादी इज नहीं को पर इंगा को कुछ समुझ में यारा रहा है जाओ एक्सक्यू में इस्क्जू में और हरी इन टेक एक्सी क्या बात हैं फ्रटाफटी तुम्हें इंग्लिश भी कंच वहिपादी और हैं तुम्हें इंग्लिश भी पागल हो गया उसे हिंदी कैसे समझ में आएगी फॉरिनर है ना देखो मेरी मात्रु भाषा हिंदी है और मैं एक सच्चा हिंदू हूं समझी और तुम भी भारत की हो पागल कहींगी तुम अपनी जबान पर थोड़ा लगाम रखा करो करना तुमें कोई नहीं पूछेगा य कि बोलो ना कहां पर हां ठीक हाता हूं कौन था अरे वो लड़की है क्या बोल रही है उसको मुझसे कुछ बात करना आगे दुकान पर इंतजार कर रही है सही है सब कुछ सही जा रहा है कुछ नहीं कुछ नहीं पापा मीटिंग के लिए तिर्ची गए हुए है और उन्हें लॉटने में रात हो जाएगी तो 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 मुझे कहीं बाहर ले जाओगे देखो यह अच्छी बात नहीं है तू इस पर लाइन मारने से चाहिए घर पर ही रहती मेरे लिए प्लीज प्लीज मेरे लिए तुमसे कुछ मांगा है क्या बस एक ही बार ना प्लीज ठीक है चलो अरे वा मैं तो तुम्हें कम समझता था जब तक सफलता ना मिले कोशिच करते रहो बहुत सही जा रहे हो तुम जाकर भाया को घर छोड़ कर आजा नहीं नहीं नह मैं चला जाओंगा तुम लोग एंजोई करो मैं तुम्हें छोड़ देता हूं अरे मैं चला जाओंगा तुम लोग जाओं ना ठीक है अचलो ये बाइक तो तुम्हारी है ना तो अपने नाम के बज़ा तुमने हरी का नाम क्यों लिखा इस पर देखो नाम उसका हो या फिर मेरा बात एक ही है उसकी इच्छा थी इसलिए मैंने खरीद ली मुझे बाइक की क्या ज़़रत थी हाँ ठीक है समझ गई अच्छा हारी भाईया की तरह मेरी भी दो इच्छाएं है तुम पूरी करोगे क्या है पहली ये कि तुम दारी निकाल कर क्लीन शेव हो जाओ ये भी कोई इच्छा है क्या ये मैं नहीं कर सकता ठीक है कोई बात नहीं दारी में भी ठीक ही लगते हो लेकिन मेरी जो दूसरी इच्छा है वो तुम्हें पक्का पूरी करनी होगे वो क्या है आज के बाद तुम दारू नहीं पियोगे मैं जो पूरी नहीं कर सकता है वैसी इचा क्यों रखती हो सकता है अगर तुम ठान दो तो आज के बाद तुम नहीं पियोगे चलो मेरी कर्सम खाओ चलो रास्ते में कुछ खाएंगे क्या मुझे भूख लगी है पीना यार मुझे नहीं पीनी है क्यों अगर उसे नहीं पीना तो छोड़ना ये लिए चल मेरी लिक बना रुकना यार वो गायब हो रहे क्या एक छोटा सा पेक तो ले ले नहीं चाहिए यार लेकिन क्यों उस लड़की ने अपने सर पर हाथ रखकर मुझे कसम दिलाई है कि आज के बाद से मैं कभी नहीं पीऊँगा क्यों बैं तुम मर क्यों नहीं जाता जाकर अरे वो सब छोड़ अच्छा इसके हिससे कभी मैं पीलूं क्या कमीना कहीं का पता नहीं किस नक्षत्र में पैदा हुआ ठीक है चल पीले अच्छा यह बता मुझे यहां के लिए कर आए हूं बस ऐसी आज कल जो प्यार करते हैं वो कुछ ज्यादा ओवर करते हैं कौन है वो हम तो वेस्टार में बात कर रहे हो अपना इश्वर अन्द जब से मैं उसे जानता हूं आज तक उसने अपने काम से कभी छुटी नहीं लेकिन कल एक लड़की ने उसे बाहर ले जाने के लिए क्या कह दिया वो सीधे सीधे उसकी बात ही मान गया और उन्होंने बीच रास्ते में मुझे छोड़ दिया अरे उस बात को तो छोड़ो रात में हम जब पीने के लिए बैठे थे तो उसको हमने पीने के लिए पूछ शराब नहीं पियोगे और अगर पियोगे न तो मुझे भूल जाना तुम्हारे साथ समय गुजरने आया था इस वक्त यह सब जरूरी है क्या हलो हाँ बूल है इसा है गया अभी तो मैं बाहर आ गया हूं तो एक कम कर तो निकल और पैदल चलते हुए जाना और घर पहुंचने के बाद फोन करना कौन है हे मा बहुत चाती है कि मैं उसे लेने जाओ तो फिर जाओ ना अरे घर पर आ जाएगी अपना ही एरिया है ना वो पापा ने तुम्हें छोड़ा है ना सौरी सौरी तुम लड़की हो कहां तुम तो एक गुंडी हो देखो मेरा दिमाग मंद खराब करो चुप-चप चलो कि विए आइभ लें अकली घर जा रही है और चलते हुवे जा रही है आगर वो तुझे नजराया तो इसे ले जा ना कि अ है है कि या आन आटक कर रहे हैं है है वोती है.. भाई.. अब भुषकल दुपान के सामने आपके भांजे की पिटाई हो रही है तुम्हें पता है किसको हापने है तुम्हें किसको हापने है तुम्हें कि दर एक लड़के ने पिटाई कर दी है क्या बोल रहा है यह सच है दीदी अभी इसके लिए तुम कुछ करना पड़ेगा दीदी अभी इलेक्शन का टाइम है हाथ पे जोड़कर किती मुश्किल से मैंने यह मेर की कुरसी हासिल की है तीन चार करोड रुपए खर्च हो गए है मेरे इस वक्त अगर तुम लोगोंने क पहत्म हो जाने दे उसके बाद उसे देख लेंगे चुप-चप निकल वहाँ से ठीक है जो मर्जी आए करो आज मैं तुम लोगों को छोड़ रहा हूं लेकिन कभी ने कभी मेरे हत्ते जरूर चड़ोगे तब देखूंगा तुम्हें है यह पांजे उट चल ले चिंता मत क भांजे महीं लोगों को तेख वोंगा तो अभी घर चल तुम क्यों उस बारे में इतना सोच रहे हो भूल जाओ ना लड़कियों को छेड़ते रहते हैं आवारा कहिं के अगर मैं नहीं होता तो पता नहीं क्या होता उसके मां कांसलर है तो कुछ भी करेगा क्या कुछ बु जाना जाती हूं मैंने मन्नत बांगी थी मेरे साथ चलोगे न अच्छा कर लिया पर्सों हम सब लोग गाउं जाने वाले हैं चार दिन में वापस आजाएंगे गाउं क्यों ऐसे ही मां के गुजरने के बाद कभी गई नहीं तो पापाने का हाग चलते हैं अच्छा अब मैं च हुआ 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 है चलो चलते हैं अरे रुग जा अरे रुग ना मुझे पसंगा तो प्रेम जे रखातो मेरे माथे पर लगातो लगाओ ना क्या प्रेव भी प्रेम के इस्का हुआ है अखो मोझे दो कर लादे दो को, कि अजय को. अजय, भो को, को, को. तस्त्या है! पाप। क्या हुआ कपड़े चेंज किये बिना ही ऐसे खड़ा है अब तुझ से कह रहा हूं क्या हुआ मंदिर से आते समय उसके पापा ने हमें साथ में देख लिया था वो उनके साथ गाड़ी पर चली गए थी उसके बाद क्या हुआ कुछ पता नहीं अब है क्या बोल रहा है तू और यह सब हुआ कब है है हलो मैं बोल रही हूं पापा ने कुछ नहीं कहा उस बारे में बात ही नहीं कि कल सुबह हम लोग गाउं जा रहे हैं यहीं बताने के लिए फोन किया था मेरे गाउं से लोटने के बाद तुम अपने घरवालों को लेकर मेरे कौन है क्या हुआ अरे वही थी वैसे घर पर तो कुछ नहीं हुआ कल सुबह वो अपने गाउं जा रहे हैं लोटने के बाद घरवालों को रिष्टे के लिए लेकर आने के लिए बस इतनी सी बात है चल कोई बात नहीं देख लेंगे किस रिष्टदार को लेकर जाओंगा म और अगर उसने मना किया ना तो फिर उसको मैं देख लूँगा अरे कुछ नहीं सुबह मंदिर से लोटते समय उसके पापा ने इसको देख लिए बस इसने पर अधर अधर कर नहीं है कि एक मिनिट आप से बात करनी है मुझे अब क्या जरूवत है उसे मुझे कुछ नहीं देखिए इश्वर को एक लड़की बहुत पसंद करती है और इश्वर भी उससे प्यार करता है उस लड़की ने काए कि अपने घरवालों को लेकर उसके घर पर रिष्टे के लिए आजा अभी तो वो लोग गाउं गये हैं गाउं से आने के बाद मैं आपको बता दूगा आप आजाना और कोई सेवा करनी है नहीं और कुछ नहीं है अब आप आफीज जा सकते हैं एक थपड़ लगाओं क्या इस तरह खामोश क्यों बैठा है यह जो कह रहा है सच है ऐसा है तो तूने मुझे क्यों नहीं बताया यह तेरा वकील है क्या है मेरे लिए जाएंगे या नहीं समझ में नहीं आ रहा था इसलिए अरे मैंने यह होंगा तो और कौन आएगा तू भी मेरा बेटा ही तो है जब जाना होगा बता देना यार तू अपने पापा से जस्ते बात करता है ना उनका चेहरा देखकर तो मुझे बहुत घबराहत हो रही थी अगर उनके सामने हम जाकर डर के बात करेंगे ना तो हमें सुधार ने के नाम पर पूरा दो घंटा कथा पुरान सुनाते रहेंगे समझा अच्छा छोड़ना अब उनको उन्होंने हां कर दिया ना तो और गया इन दोनों की शादी करवाने के बाद इसका शर्माता हुआ चेहरा देखना पड़ेगा क्या इसको क्या कमी है यह तो दूला बनने वाला है कब रिष्टा पका किया मुझे तो पता है अब तक कुछ पका नहीं है वो लोग आज ही गाओं से आये हैं कल जाकर बात करनी है अब तुम वहां जाकर इस तरह से बात करनी है ठीक से बात करना जो भी कहोगे सोच समझ कर कहना जाओ जाओ सब पता है मुझे तुम्हें कुछ नहीं बता है और यह मुझे अची तरह से पता है समझ इसे इस जाब यह इसा संबहों कि क्या बात तेरे बारे में यह सब कुछ जानती है अरे कहा गया ये अभी तक आए रहा होगा उंकल अब इंसान के जैसा लग रहा है जरा इसे भी समझा क्या ये गंदा काम करके आया है तू लड़की बहुत दिनों से कह रहे थी इसे लिए लगता है धीरे धीरे उसका गुलाम बन जाएगा तू ठीक है ठीक है चलो यहां से कि पहले मंदिर चलो तर्शन करके वहां से चाहिए चल गाड़ी निकाल भाई कि बास बास यहीं पर खड़ी कर कि बास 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 बास्त कर लाईब है तू लो तू अ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अरे यार वाकल, फोन भी नहीं उठा रहा गायत्री, अब तक तु सोई नहीं बेटा, क्या हो जया? कुछ नहीं मा, बैस ऐसे ही अच्छा जाके सोजा, हाँ? ठीक है मैं एए, एए, रहने दे कोई फाइदा नहीं है यह बता, वो दोनों कहां गए वो तो अपना काम करा था ना, तुम उसकी जिन्देग में क्यों आई? क्यार तो बीच में मता, मैं तो मुह तोड़ दूगा तेरा, तुमारे इज़्जत की तो ऐसी की तैसी, अधर देख, उच्छे पूछ रहा हूं, जवाब दे, तुने खुद पूराताना रिष्टे की बात करने आ जाओ, तो फिर तुने ऐसा क्यों किया मता, हाँ हाँ, छो तुमारे नुद्धा की बात मानूंगी, आपको मेरी इत्ते ही प्रोड़ी दास ने देख, पर बद्दाम नहीं कर दोते, मैं कहरे हूं ना, चाहिए यहां से, कहा नहीं चाहिए तो एरी तो, जड़ो यहां से, झाल चाहिए तो, तुम अंधर जड़ों, जड़ों ज़ों झाल प्लाव प्लाव झाल कुछ तो बात कर यार अरे तुझसे बोल रहा हूं अपने दुख को अंदर में छिपा कुछ तो बोल भाई तू अगर ऐसी पीता रहेगा तो कुछ बदलने होला नहीं है जो कह रहा हूं वो सुनाई दे रहा है ना तुझे अबे तुझसे बोल रहा हूं मैं क्या कर रहा है दिल के भडास को आसूं से निकाल दे तभी दिल हलका होगा तेरा नहीं निकलेगा आसू नहीं निकलेगा मा बाप मरे थे तब तो आसू निकले नहीं इसके जाने से आसू निकलेंगे क्या आसु नहीं निकलेंगे तु क्या जानवर है हाँ हूं जानवर मजे कोई फर्क नहीं पड़ता ए ए क्या अटर रहा तू कि वह आगी तुम्हारा फोन का है कब से ट्राय कर रही हूं करके बता नहीं सकते कि क्या चल रहा है सब कुछ खत्म हो गया उसने इसको धोगा दे दिया उदर गए थे तो वो किसी और के साथ खुश थी तुम्हें पी हुई है ना अरे वो छोड़ो तो फिर मेरी कासम खाकर कहो है वो एक अच्छा इंसान है उसके साथ ऐसा क्यों होता है ओ मेरे साथ कुछ भी हो चाहिए तुम्हें परवा नहीं है ना अरे तुम्हें कुछ नहीं होगा आज के बाद अपनी शाकल मर्दिखाने जोड़ो मुझे मुझे थमसे बात नहीं करने अरे जाओ जाओ कोश दिनों के बाद तो वैसे भी धोका देगी तो अब ही दे दे ना चली जाए यहां से सारी लड़के एक जैसी होती है जाओ यहां से तुम लोगों को टाइम पास करने के लिए हम लोगी मिलें हैं क्या क्य पैटना तु नहीं है तो क्या हम जी नहीं सकते तु फिकर मत कर मैं हूँ मैं सब देख लूंगा हमें किसी की जुरूत नहीं है कर दो कर दो कर दो कि जुरूत नहीं है कर दो कर दो कर दो कि जुरूत नहीं है कर दो कर दो कर दो कि जुरूत नहीं है कर दो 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 क हेलो क्या हुआ कब कहा पर हुआ अपनी तरफ कोई नुक्सान तो नहीं वा ना चोट लगी है किया सुनिये जी कौन है ठीक है तुम फन रखो मैं आता हूं अभी किसे चोट लग रही है बताएए ना अपने रवी का हाथ किसी ने काट दिया है क्या किया तुम लोगों ने चिंता की कोई बात नहीं इंस्पेक्टर अपना आदमी है उसको पुलिस ट्रशन नहीं जाने दिया सिदा हॉस्पिटल लेकर आया अभी कहा है अंदर यह सब करने की चाहरो है और हर यह पर अपना नाम करा रहा है तो तो यह करेगा अगर कर बदाबर करेगा अभी सबस्क्राइब ठीक नहीं है समस्या बढ़ती ही जाएगी मैं इसे मदुरे लेकर जाता हूं तो यहां सब सम्हाल लेना ठीक है डॉक्टर कहां पर है अपने केविन में क्यों बे कॉलेश शम्चान की तरह खाली क्यों है पता नहीं यार अरे भाई सुनो कॉलेश में कोई दिखाए नहीं दे रहा क्या बात है कॉलेश की छुट्टी है अरे किस बात की छुट्टी है आज तो कोई हॉलिडे भी नहीं है अरे बच्चों को पढ़ने के लिए दस दिन की छुट्टी दी हुई है किसको पूछ का छुट्टी दी है अर क्या यार घर भी बंद है कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है लगता है कहीं बाहर गये होंगे कुमार को फोन लगा लेकिन क्यूं यार अबे तू लगा ना अगर इनके घर पर कोई देखे तो मुझे फोन करने को बोल कुमार है हलो अच्छा आ गए क्या थैंक्यू सुमच यार तूजरा पूछ के बताना मुझे पिछली बाहर भी कहा था उसे लेकिन ठंक से पागे पाए तुम सबने वोट दिलवा कर मुझे जिता दिया पोस्टर्स वगरे चिपका कर तो धमाल ही मचा दिया मैं भी आप लोगों की हर तरह अगर कोई भी मदद चाहिए हो तो इससे मिल लेना ठीक है जीदी हर काम अच्छा करती है यह बार जंता तक होशनी चाहिए मेरा नाम बदनाम नहीं होना चाहिए ठीक है यह जिम्मेदारी तुम लोगों की है क्या मामला है जाकर देख कि मैं यह सब नहीं करूंगा किसी और को भेज के करवा लो ऐसा क्यों बोल रहा है तू क्या हो गया तुझे अभी बताना ज़रूरी है तुम लोग जाओ मैं सब देख नहीं कर पाए सब लोग वहां पर हंस रहे थे तुम्हारी वज़े से मैं चुप बैठा पूछ रहे प् मेरे भाणजे को मारने वाले को पहले मैं मारूंगा उसके बाद तुम जो कहोगी करूंगा अभी अभी मुझे एक कुरसी मिली है अगर इस वक्त कोई भी गड़बर की न तो जवाब देना मुश्किल हो जाएगा तू अपने गुस्ते पर काबू रख यह लेपी इतना टेंशन में क्यों है हम लोग है न समभाल लेंगे यार अरे वाँ बेटे की शादी पक्की हो गई हाँ बाई शादी पक्की हो गई है लड़की के बाप कई पहूंता ऐसा है क्या लड़की वाले कल घर आ रहे हैं मुझे भी घर जाना है जाओ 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 अरे हो अंकल इतना चिला क्यों रहे हो उदर जाके बात करो ना तुको नोता है हम लोगों से इस तरह बात करने वाला अभी तुछाता है कि नहीं मैं देखता हूं सुनिए मामला थोड़ा सा सीरियस है मैं सौरी बोलता हूं आप लोग जाईए ना आप लोग जाईए है क्य खुद आकर बात करती थी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि टेंशन मतले बस एक दिन की तो बात है जैसे ही कल कॉलिज खुल जाएगा ना तुझा कि उससे बात कर ले ना मामला सेट हो जाएगा अब कूल हो जाए यार यह लो पैसे मा मैं जा रही हूं कुछ खा कर तो जा नहीं मा देर हो रही है मैं बाहर खालूंगी अरे बेटा घर से खाली पेट नहीं निकलते थोड़ा सा ही सही पर कुछ खा लो बेटा थोड़ा सा खा कर जा बेटा मैं आ रहा हूं रावी तुझे छोड़ देगा फिक्र अरे वो अभी तक नहीं आई आ जाएगी यार अब ये तो वो रवी है लेकिन ये इसको क्यों छोड़ने आया है समझ में नहीं आ रहा है एक्जाम ठीक से देना मैं तुझे बाद में लेने आ जाओंगा जरत नहीं है मैं खुद आ जाओंगी मैं फ्री हूं मैं तुझे लेने आ जाओंगा अभी तो एक्जाम देने जा अच्छा ठीक है जाओंगी मैं तुझे था जाओंगा नहीं है कि यह औरत कैसे जिद गई यार दोस्त ज़रा समल कर रहे ना इसके बेटे पर तुमने हाथ उठाए इस बात की दुश्मनी निकाले गी क्या यार उस बात को तो कितना समय बीच चुगा है तू समझ क्या रहा है इलक्षन था इसलिए वो लोग चुपचा बढ़ गए फिर भी चौकरन रहना हमारा काम है कि बोल पांडी भाई पापा अचानक बेहोशो कर गिर गए हैं या बोल रहा है तू क्या हुआ पता नहीं डॉक्टर कह रहा है यहां इलाज नहीं हो सकता हाट की बीमारी है इन्हें बड़े अस्पताल में लेकर जाना होगा अभी कहा है एंबुलेंस में हूँ और हाइवे कर रहा है थीक है तू संबल कर जा बंगी सब को बताता हूं और फिर सीदो फिला आता हूं पांडी साथ में है आप जीजा झी जी को लेगे सीदा हॉस्पिटल पहुंचो पिता जी आपकी तब्यट कैसी है अब अभी ठीक हो बेटी डॉक्टर ने क्या बोला है उसने बताया कि हाट में ब्लॉकेज एक मेने के इंदर ऑपरेशन करेंगे तो सब ठीक हो जाएगा डरने की बात नहीं है तो फिर इंतजार किस बात का जल्दी से ऑपरेशन करवा देते अगर उसके बाद मुझे कुछ हो गया तो भी चिंता नहीं ऐसा क्यों बोल रहे है पिता जी आपको कुछ नहीं होगा तुम्हे कुछ नहीं पता फिती सुनो दमाज जी कल का मुहुरत बहुत ही शुब कल ही हम सगाई कर लेते उसके बाद जो भी शुमोहुरत मिलेगा उसमें शादी करवा देके फिर तुम लोग जैसा चाहते हो वैसा करने के लिए तैयार हूँ क्यों क्या हूँ जी यह सब तो हमने पहले से तैय किया हो था ना सब कुछ ठीक है बाओ जी लेकिन एक दिन में सबको कैसे बुला पाएंगे सबको बुलाने की क्या जरूरत है सिर्फ अपने करीबी रिष्टतारों को बुलाकर घर में सगाई करवा देते बस काफी है यह मैं देख लूगा है ठीक है पिता जी गायत्री अभी घर आती ही होगी चापी मेरे पास है तो मैं चलती हूं हां ठीक है तुम यह मैं देखता हूं बस यह बढ़ा है ऐसे घर बंद करके कहां चले गए थे आप लोग कितनी देर से बाहर कड़ी हूं मैं हॉस्पिटल गई थी बेटा यह हॉस्पिटल गई थी क्यों मा अंदर चल बताती हूं आप हॉस्पिटल क्यों गए थी बताएए ना तेरे नाना जी को हाट में ब्लॉ ले गया यह क्या रही है अब कैसे है वह अब ठीक है डॉक्टर ने कहा है कि एक महीने के अंदर ऑपरेशन कर लेंगे तो सब ठीक हो जाएगा तो अपरेशन शुरू कर देना चाहिए था ना हां लेकिन नाना जी चाहते है कि पांडी के साथ तुम्हारी शादी हो जाए उस अब ने हां कहा कल तो सुबह जाकर एक्जाम देख करा शाम को बात करते हैं ठीक है ना चल अंदर हां भाईजा कल ही तो ये बात पक्किन हुए आप बड़े भाईया को बता दीजिए और सुबह जल्दी आ जाना हां ठीक अच्छी हां अब मैं रखती हूँ अचानक ही सब कुछ तेह हो गया इसलिए मिलकर नहीं बता पाई अच्छा कमला रखती हूं मा प्रिया को ये बुग देख कर आती हूं कल तुम्हारी सगाई है और आज इतनी रात को बाहर जा रही हूं नहीं मा कल एक्जाम से उससे भी तो इसके ताब से पढ़ाई करने हो कि अगरे पिताजी कैसे है खाना खाया उन्हाने काने अभी ठीक है कि अ कि फ्रेंड के घर गई है अरे वह प्रिया की कोई बुग ती गायत्री के पास में और कल इनदो का एक्जाम रहे उसले जाकर उसे पुम भी दे देगी और सगाई के लिए नि खही भी बहूँ के क्या है यार ये मुझे इसे तड़पा रही है उसके बिना में जी नहीं सकता ये बात उसको पता है फिर भी वो क्यों मुझे परिशान कर रही है एक थोड़ी सी पीले सब कुछ ठीक हो जाएगा कि इसकी वजह से ये सारी नौबत आई है और दर्द को भुलाने के लिए भी इसी को पीना पट रहा है कि अधिया थी पादल हो गया है तेरा दिमाग कराब हो गया यार मैंने कसम खाई है कि मैं इसे कभी चूम गाभी कि क्या क्या तुम मुझसे बात किये बिना तुम दस दिन जिन्दा रह सकती हो ना तुम से गुस्सा होने की वज़े से मैं क्या कर रहे हूं मुझे खुद भी समझ नहीं और और मेरे साथ क्या हो रहा है यह भी नहीं पता पता है घरवालों ने मेरी और पांडे की सगाई ते कर दी है यह तुम क्या कह रही हो हुआ है कल तो कॉलेट जाएगे ना एक्जाम देने तो चाहूंगी अभी तो घर जाब बाकि हम देख लेंगे तुम्हें डरने की जुरूत नहीं है मैं सब देख लूँगा अभी क्या करेंगी हम है इसे डॉक्टर के पास ले जाकर इसके हाथ का इलाज करणा है इसको छोड़ यार मैं जो बोलड़ां को सुनना मैं मुर्ग दूर समर से बात करके आता हूं कि क्या करना है तु मेरे तु अभी जाकर के मुर्गन से बात कर लें अगर कुछ खरीदना होगा तो लेकर के मंदिर में आ जाना है अहां ठीक है इसंहें आड़ा करें एसे को मर से बात कर ले ना उसको आने कि लिए मत पूणा उधर ही रहने को बोलना हर बात को आराम से बताना और कोई प्राब्लम हो तो मेरे नंबर पे कॉल करने को मुलना है हलो सुन कुमार अरे मैं मुझ्तूब रहा हूं यार झाल झाल अरे साव गाड़ी साइड में लीजिए लेता हूँ लेता हूँ प्लिल प्लिल मुबार्खों आरे क्या मुबार्खों यहां मैं बहुत परिशान हो पता नहीं क्या होने वाला है तुम की इतना परिशान हो रहे हो जो भी होगा हम देख लेंगे फेले तुम दोना मंदिर के ओफिस में जाओ ड्रेस चेंज करें बहुत खूब सुरट लग रही हो आच हरी मितुन राशी त्रिवो दया नक्षित्र हरी नमोदस्का कात्री उत्रा नक्षित्र हो मुडभु हस्वाय तत्स वितुर वरिन्यम भर्गो देवस्य दिमही धियो योन प्रचो दयात एक दूस्त्रे को माला पेनाओ लगित्र लग, लगित्वर में सुर्शा नक्राश कि यहां से मुर्गन के घर जाते हैं बागी बातें वहीं करेंगे ठीक है कि रिया कि का इतरी कहा है वह तो आज एक्जाम देने भी नहीं आई क्या वासकों कि क्या बोल रही है तुम मैंने खुछ सुबह उसे यहीं चोड़ा था तुम ने शाद ठीक से देखा नहीं होगा मेरे आगे वाले डेस्क पर ही बैठती है मुझे कैसे पता नहीं होगा भाई साब एदर आई यह लड़की को मैंने आपर चोड़ा था नहीं यह कहरी कि वह यह नमस्ते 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 नहीं चोड़ा देना यह लीजिए चोड़ा चाहिए बोलो भाई पांडी गैतरी कॉलेज में नहीं है और वाज एक्जाम देने भी नहीं आई ऐसा कह रहे है वाजबन से पूछा तो वह कह रहा है कि दो लड़के उसे बाइक पे लेगे थे कुछ तो गड़वार लगनी मुझे तूरुक मैं वहीं आ रहा हूँ हाँ क्या हुआ है तुम अंदर जाओ सारे अलिके कहां गया रहे तुम पागल हो गया हो क्या पागल हो गया हो मैं वो किसके साथ गई है जब तक यह पता नहीं चलता मैं चैंसे नहीं बाटने वाला अरे अगर ऐसा कुछ होगा तो भी क्या हुआ अपनी बच्ची की खुशी सबसे जादा जरूरी है अपने कुछ ऐसा वैसा क्या दो पैर बूल नहीं है सब्सक्राइब जाओ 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 अंडर किपक मैं गायतरी को ढूंग कर नहीं लाता कोई इस घर से बाहर नहीं जाए जाओ भी जाओ परिशान बदो कि एक कल तीस नबर वॉड के काउंसलर को कहो कि मुझे आकर में लेए ठीक है साहब ने खाना खा लिया नहीं खा रहे हैं कि अब तक खाना नहीं खाया अब तक जाओ यहां से मां से कोई ऐसे बात करता है क्या तुम मेरी मां हो क्या तुम्हारे लिए मेर पद और पैसा ही ज़रूरी है न मैं नहीं हूं न मुझे कुछ हो जाएगा तो तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा अब अच्छानक प्यार क्यों जयता रही हो ऐसा मत बोल बेटा, तुझे लगता है मैं उसे ऐसे ही छोड़ दूँगी, ए मारी, मारी, सुन बेटा, इस प्राब्लम के बारे में तु भूल जा, तेरे मामा से कह दूँगी, वो सब संभाल लेगा, समझ गया ना? क्या हो दिदी? ए, जिसने मेरे बेटे पर हाथ उठाया, उस आदमी को रात और रात कदम करवा दे बस तुमने कह दिया ना, बाकिया मैं समा दूँगा मामा, मैं भी आता हूँ क्या बात कर रहा है, तु इस आलत में कहां जाएगा, तेरा मामा जिन्दा है, मैं उसे नहीं छोड़ने वाला बीदी, इंस्पेक्टर को बता देना वो सब मैं देख लूँगी, तु जा चल्ट, उटज़े, उटज़े, खाना खाले चल्ट, अब तू ऐसे क्यों खड़ी है, जैसे पाहट तूट गया हो, मैं अपनी मा और पांडी के बारे में सोच रही हूँ, क्या वो मेरी मा को मा कहकर बुलाता था, कभी आंटी नहीं कहता था, मेरी नाना की भी इच्छा थी कि मेरी शादी पांडी से ही हो ऐसे क्यों खड़ी हो पूछा तो इतनी बड़ी काहानी बतारी एक दिन धिक्टत होती है, फिर सब ठीक हो जाता, कल का दिन ऑच्छा नहीं है, क्यों, कल तो तुम दोनों आका जनम दिन नहीं है, अज पेले रुगजा, तु हमारी फिर्स नाहे नहीं है, तुम मैं सुहगा कहा हूँ, अबे रोड पे जाके सोजा अच्छा ठीक है तू समाल ले हम सब समर के घर जाकर सोते हैं चलो चलो यार हम लोग सुभा आएंगे ठीक है टेंशन मतलो आराम से आना करेंशन मतलो आएंगे जिसने अपने एरिया मेरे भांजे पर हाथ लगाएंगे उसे रात और रात खत्म करता है अपने अपने हाथियार लेकर जल्दी से कुल के पास आजाओ कर दो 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 कि अप्सक्राइब में एक करने कुछे.. तुछ सुछ पसे उपनी.. सुछ पस्नद करें.. सुछ पस्युक्यू.. हलो.. क्या बोल रहा थी.. कभी.. हाँ बोल यह क्या बोल रहा है तू उसको उधर जाने के लिए किस ने बोला अरे अरूम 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 आगे आगो जाओ असना पिछा करो जदी जाओ जाओ चुड़ आपा तूसे जल जली परा लगे यह उच्जा यह जली चला जली जली चला जली आटे तो, आटे अर्ण जला अज़ आटे आटे करो ऩ। लेशा झाल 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 घयात्री गयात्री की धित kitty अवा ध्याँまた प्युंट से इसे जोंदी को आ जो तो आया थेलिया, 최ट की अहां, पचल मा जोड़ हूं Cosmos अब यहां पर तेरी किसी को कोई जर्रत नहीं है जा सुनok के इसब थेरी वाज़ दू कर दू कर नहीं है निखाल नहीं निखाए नाम जोड़ एसे कर यह जू answer पापा इस बापा उसी कहा ये ना मुझे मां को देखना है नहीं पापा कोधिरा अन तेरा बाप तुझे कितना प्यार दे पहुछा दिया बुझे कुछा कौन है रहे तेरा बादढ़ अप से करने मां को देख रहा है बाप मुझे मां को दिख रहा है बाप चलिजा आपने अपनी शकल में से मरत टिकाना इसकी आत्मा को शांती मिलेगी जाए अथां दूर चलिजा मेरी नेद्रों से जाएए जलिज्या याथे जलिज्या याथे जलिज्या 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 भ। मोँभण यूज़ यूज यूजाओ यूज़ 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 हुँ़ यू़ यूझव यूज़ और शर किसते हम जान प्र कर दोजर पम एनर इनरे, जो कर दो जर कर दो था जहा। हुआ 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 कर दो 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 अए अए आए मुझसे जो प्यार करता है, वो मुझसे बिछड जाता है, और ये मेरे साथ बच्पन से होता आ रहा है चल अगर मैं मर गया ना तो तू मेरे बिना जी नहीं सकता क्योंकि मेरे मरने के बाद तुझे भी तुरंत परना पड़ेगा तू मुझसे बचने ही पाएगा भाई अगर मुझसे बिना लाना तुझे भाई कर दो